Hello students, I am Deepali Goyal, स्वागत करती हूँ आप सभी का Target Gurukul पर। तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे साइंस के कुछ और Important Questions. बायोलॉजी की जो हमारी सीरीज़ चल रही है उसके अंदर ही उस सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। आई होप आप लोगों को क्लास समझ में आ रही होगी, हर एक क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा, क्योंकि मेरी यही कोशिश रहती है कि आपको क्वेश्चन जो है वो मैं समझाऊं, उसके आंसर्स भी समझाऊं, और अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपको मिलता है, आसपास का भी क्वेश्चन मिलता है, तो आप उसे अच्छे से ट्राई कर सको और सही आंसर मार्क कर सको। इस हिसाब से मैं आपको हर एक क्वेश्चन करवाती हूँ। तो आई होप आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। अगर भाई समझ में आता है तो कमेंट करके बता दिया करो कि मैम समझ में आ रहा है, और अगर कहीं पर प्रॉब्लम होती है तो वो भी बता दिया करो। और अगर कोई क्वेश्चन आप लोगों को समझ में नहीं आता है, मान लीजिए मैंने करवा दिया बट आपको उसमें डाउट है, तो आप वो भी कमेंट में लिख दिया करो, ताकि उसके लिए आपको अलग से शॉर्ट वीडियो या कुछ भी प्रोवाइड कर दिया जाए आपके डाउट को क्लियर करने के लिए। ठीक है, चलिए देरी ना करते हुए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास का पहला क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए क्या, question number 121, correct sequence of cellular growth stage is. कोशिकीय वृद्धि अवस्था का सही क्रम है, यानी कि जब एक सेल ग्रो करती है, ठीक है, एक सेल ग्रो करती है, मतलब छोटी सेल उसे बड़ी सेल बनती है और वो और बड़ी होती है, ठीक है, तो उसका करेक्ट सीक्वेंस पूछा है इन्होंने, यानी कि कैसे वो ग्रो करती है। तो देखिए सबसे पहले सेल क्या करती है, डिवाइड करती है। सबसे पहले सेल क्या करती है, डिवाइड करती है। फॉर एग्जाम्पल ये एक सेल है, ये अपने अंदर डिविडिंग डिवीजन करेगी, जिससे कि ये दो सेल बन गई मान लीजिए। तो सबसे पहले पहले सेल अपने अंदर डिवीजन करती है। अगर ऐसे भी ना मानो ना, देखो जब हमारी बॉडी में कोई चोट लगती है, ठीक है, मान लीजिए कोई चोट लगी, तो वहां पर क्या होता है, कहीं पर चोट लगती है तो वहां की सेल और ज़्यादा तेजी से ग्रो करती है। ग्रो करने का मतलब डिवाइड कर करके कर करके अपना नंबर बढ़ाती है। तो सबसे पहले सेल क्या करती है, डिवाइड करती है, यानी विभाजन करती है। उसके बाद डिफ्रेंशिएशन करती है, यानी विभेदन करती है, और आखिरी में वो इलोंगेट हो जाएगी। ठीक है, इलोंगेट यानी लंबी, यानी दीर्घीकरण बोल रहे हैं हिंदी में, तो दीर्घीकरण यानी कि खुद को दीर्घाकार तौर पे बढ़ाना। तो सबसे पहले क्या है, डिवीजन, फिर डिफरेंशिएशन, फिर इलोंगेशन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 हमारे पास है, देखिए क्या क्वेश्चन बोलता है। आ, एक सेकंड छोटा कर लेते हैं, दिख रहा है क्वेश्चन? यस, अब दिख रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है the overall goal of glycolysis, Krebs cycle and the electron transport system is the formation of. कुल मिलाकर या समस्त रूप से ग्लाइकोलाइसिस, क्रेब चक्र और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट तंत्र के बनने का लक्ष्य है। यानी कि हमारे आ, हमारी माइटोकॉन्ड्रिया में बोल लीजिए या साइटोप्लाज्म में बोल लीजिए सेल के, ये जो साइकिल्स चलती है, ग्लाइकोलाइसिस हो गई, क्रेब साइकिल हो गई, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो गई, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है ये तीनों साइकिल्स। ठीक है, इन तीनों का मेन एम क्या होता है, ये आखिर में बनाना क्या चाहती है? तो स्टूडेंट्स ये सारी प्रोसेस चलती है एटीपी बनाने के लिए। हमारी जो बॉडी का एनर्जी करेंसी होती है एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या फुल फॉर्म होती है एटीपी की? तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये भी कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है फुल फॉर्म। तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बनाने के लिए ये सारी साइकिल चलती है। अब सोचो एटीपी बनाने के लिए एक, एक ही प्रोसेस हुई या बहुत सारी प्रोसेस हुई? तो आप खुद ही देख रहे हो तीन प्रोसेस हो रही है और इन तीन प्रोसेस में भी बहुत सारे स्टेजेस होते हैं। यानी हम चाहते हैं कि एटीपी तो बने लेकिन स्टेप वाइज बने, तो छोटे छोटे स्टेप के जरिए हम एटीपी बनाते हैं, यानी कि ATP in small step wise unit, ATP छोटी इकाइयों के क्रम में बनता है। इन तीनों साइकिल का मेन एम यही होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे पढ़ते चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in plant cell the number of Golgi bodies increase during. पादप कोशिकाओं में गोल्गी बॉडी की संख्या डैश के दौरान बढ़ती है। तो बताइए गोल्गी बॉडी करती क्या है? गोल्गी बॉडी प्रोटीन बना, प्रोटीन की पैकिंग करती है, ठीक है। यानी कि फॉर एग्जाम्पल देखो, बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल मैं हमेशा गोल्गी बॉडी का देती हूँ, चाहे मैं नाइन्थ क्लास को पढ़ा रही हूँ, चाहे मैं ट्वेल्थ क्लास को पढ़ा रही हूँ, इलेवंथ को, इलेवंथ में ये चैप्टर, तो मैं बहुत ही सिंपल एग्जांपल देती हूँ। मैं बोलती हूँ देखो, आप लोग जानते हैं, मोस्टली लड़के जानते होंगे कि जिम वगैरह जाने के लिए ना प्रोटीन खरीदते हैं, वो खरीदते हैं प्रोटीन। तो अब आप दुकानदार के पास गए, भैया प्रोटीन दे दो, तो क्या वो आपको, आप उस, उनके आगे हाथ कर दोगे, वो आपके हाथ में आपके प्रोटीन पाउडर डाल देंगे? ऐसा होता है? नहीं होता ना। वो आपको एक पैकिंग में डब्बा देते हैं या कोई पैकेट देते हैं जिसके अंदर प्रोटीन होता है। तो स्टूडेंट्स, एक इंडस्ट्री वो होती है जो कि प्रोटीन बनाती है, दूसरी इंडस्ट्री वो होती है जो उस प्रोटीन को पैक करती है। सही बात है बिल्कुल। उसी तरीके से हमारी बॉडी की सेल में होता है, प्रोटीन बनाता कोई और है, यानी कि राइबोसोम हो गए या फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गई रफ वाली, प्रोटीन बनाते वो है, लेकिन उसे पैक कौन करते हैं? गोल्गी बॉडी। तो गोल्गी बॉडी का काम क्या है? प्रोटीन को पैक करना। तो गोल्गी बॉडी किस टाइम ज़्यादा होंगी? गोल्गी बॉडी सेल डिवीजन के टाइम ज़्यादा होती है। जब सेल डिवाइड करती है ना तो उन्हें प्रोटीन की ज़रूरत होती है, तो गोल्गी बॉडी जल्दी जल्दी, ऐसा ना होता है। देखो अब आपको प्रोटीन खाना है, अब मान लीजिए आप, अब मैं आपसे पूछूं कि आपको गोल्गी बॉडी की, आपको प्रोटीन पैकिंग की ज़रूरत कब ज़्यादा होगी? आप बोलोगे जब हम खाएंगे, ठीक है। जब आप ज़्यादा जिम करोगे तो आप ज़्यादा दुकान पे जाके प्रोटीन के पैकेट खरीद खरीद के लाओगे। बिल्कुल वैसे ही जब कोशिका को डिवाइड करना है, सेल को विभाजित करना है, उस टाइम उसको ज़्यादा प्रोटीन चाहिए होता है, इसलिए ज़्यादा पैकिंग्स लगती हैं। ज़्यादा पैकिंग्स लगाने के लिए ज़्यादा गोल्गी बॉडी चाहिए। बात समझ में आ गई? कोशिका विभाजन के दौरान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास? Question number 124, which of the following hormone is similar to animal steroidal hormone. ये आपको याद करना पड़ेगा, कौन सा हार्मोन जंतु हार्मोन स्टीरॉइडल जैसा से समानता दर्शाता है। देखो स्टीरॉइडल हार्मोन का जो स्ट्रक्चर होता है ना, बिल्कुल वैसा ही स्ट्रक्चर जिबरलिन का होता है। जब मैं प्लांट हार्मोन करवाऊंगी ना तो जिबरलिन की चार पांच बातें करनी होती है याद, उसमें से एक बात यही है, ठीक है, कि जिबरलिन जो होता है वो एकदम स्टीरॉइड हार्मोन की तरह होता है। स्टीरॉइड हार्मोन क्या होते हैं स्टूडेंट्स हमारे अंदर? तो हमारे अंदर जो सेक्सुअल हार्मोन्स होते हैं, जैसे कि फीमेल्स में हो गए ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टिरोन, ऑक्सीटोसिन, मेल में हो गया टेस्टोस्टेरोन, और साथ साथ आ, ये ये जो हार्मोन है, मतलब मैं एक तरीके से सेक्स हार्मोन ही बोल सकते हैं, ये स्टीरॉइडल हार्मोन होते हैं, और एड्रीनलिन हार्मोन को भी स्टीरॉइडल कह देते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
अच्छा वैसे ये चारों जो ऑप्शन दिख रहे हैं ना, ऑक्सिन, इथाइलिन, जिबरलिन, साइटोकाइनिन, चारों ही प्लांट हार्मोन है, और इसके अलावा एक और होता है, वो होता है एब्सिसिक एसिड। चलिए अगला क्वेश्चन आता है 124, which of the following type is rapid type of absorption. निम्न में से कौन सा प्रकार त्वरित प्रकार का अवशोषण है, यानी जो जल्दी से हो जाता है, बहुत जल्दी से जो अवशोषण हो जाता है वो कौन सा है? तो स्टूडेंट उसे बोलते हैं पासिव एब्जॉर्प्शन। क्या बोलते हैं? पासिव एब्जॉर्प्शन। एक्टिव एब्जॉर्प्शन जो होता है उसमें एनर्जी चाहिए, ठीक है, एनर्जी खपत होगी, फिर हमें कुछ, हम आगे जाएंगे, पहले पैसे देंगे फिर आगे जाएंगे। देखो एक्टिव क्या होता है, हमें एनर्जी देनी पड़े कहीं से कहीं जाने के लिए, आपको इस दीवार को क्रॉस करना है तो इस मॉलिक्यूल को इधर जाना है तो उसे ना पैसे देने पड़ते हैं। तो देखो अब खुद सोचो, एक बंदा है जो बिना कुछ देखे दुखे सीधे अंदर चला गया, और दूसरा बंदा है पहले दूसरा बंदे को पैसे पकड़ाएगा फिर अंदर जाएगा। जल्दी कौन जाएगा बताओ? ये वाला जाएगा ना। तो पैसिव जो होता है उसे कुछ नहीं करना होता, वो फ्री में आना जाना करता है, पैसिव एब्जॉर्प्शन, ठीक है। कंटिन्यूअस और पल्सेटिंग से आपको मतलब ही नहीं होना चाहिए, ये टर्म्स ही नहीं सुनी हमने एनसीईआरटी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 126, which of the following is correctly arrange order of taxa in term of increasing species number. प्रजातियों की संख्या में वृद्धि के रूप में निम्नलिखित में से टैक्सा का सही अनुक्रम कौन सा है? तो देखिए ऐसा माना जाता है कि एनिमल किंगडम में सबसे ज्यादा स्पीशीज होती है अर्थ्रोपोडा में। अब यहाँ पे ऑर्थ्रोपोडा लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, अर्थ्रोपोडा लिख लेना आप, ठीक है, ऑर्थ्रो भी बोल देते हैं, ठीक है, लेकिन जो अच्छी बुक्स होती है ना वो अर्थ्रोपोडा ही बोलती है। तो सबसे ज्यादा स्पीशीज होती है अर्थ्रोपोडा में। पहला सबसे बड़ा फाइलम होता है अर्थ्रोपोडा, दूसरा होता है मोलस्का, उसके बाद आती है फिशेस और फिर आएगा प्रोटोजोआ। तो आपको कौन से आंसर में ये दिख रहा है? आपको सी में ये दिख रहा है, तो आंसर इसको टिक कर दीजिए, option C will be the right answer. सबसे बड़ा कौन सा किंगडम है? तो सबसे बड़ा फाइलम है अर्थ्रोपोडा, जिसमें ये इंसेक्ट वगैरह आ जाते हैं, कॉकरोच आ जाते हैं। फिर मोलस्का जिसमें शंख सुना आपने, शंख, सीप ये आ जाते हैं। फिशेस यानी कि मछली आ जाती है उसके बाद, और प्रोटोजोआ यानी कि अमीबा, पैरामीशियम ये आ जाते हैं, ठीक है, परजीवी आ जाते हैं। चलें आगे क्वेश्चन पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 127, अगेन याद करने वाला क्वेश्चन है। मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी, आपकी एनसीईआरटी की लाइन है, maximum biodiversity of endemic amphibians in India subcontinent is found in, Hindi में भी पढ़ लेते हैं क्या बोलना चाहता है ये, भारतीय उपमहाद्वीप में पाए जाने वाले स्थानिक उभयचर की अधिकतम जैव विविधता विविधता है, यानी सबसे ज़्यादा वैरायटी ऑफ उभयचर कहाँ पे पाए जाते हैं भाई? तो ये आप याद रखिएगा पश्चिमी घाट यानी वेस्टर्न घाट में पाए जाते हैं, वेस्टर्न घाट में पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty one twenty eight, beta diversity is, beta diversity क्या होती है? देखो डाइवर्सिटी होती है तीन टाइप की, एक होती है अल्फा, एक होती है बीटा, एक होती है गामा। अल्फा और गामा जाए भाड़ में, अभी फिलहाल क्वेश्चन क्या है बीटा का। बीटा को लोकल डाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है, लोकल डाइवर्सिटी यानी हमारी ही जाति के लोग, ठीक है, हमारी ही जाति के लोग, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, हमारी ही जाति के लोग, तो बिटवीन जातियां तो नहीं होगा ना, मतलब एक मेरी जाति एक दूसरे की जाति, ऐसे तो नहीं होगा ना भाई। इकोसिस्टम तो बहुत बड़ा सिस्टम हो गया, मतलब मैं पूरे देश की बात कर रही हूँ। विद इन पॉपुलेशन यानी मैं जनरली जनता की बात कर रही हूँ, और विद इन कम्युनिटी यानी मेरी जाति के अंदर, बिल्कुल सही। बीटा डाइवर्सिटी का मतलब है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं बोल रही हूँ कि आ, सिंपल सी बात है कि मैं एक तो देखो हम क्या करते हैं कि खुद के ही घर की बात कर रहे हैं, या मान लीजिए कॉलोनी है कोई, ठीक है, एक कॉलोनी में दस घर हैं, तो वो है हमारी कॉलोनी, ठीक है, तो बीटा डाइवर्सिटी होगी अपनी ही कॉलोनी में बातें करना, ठीक है। उसके अलावा दूसरी डाइवर्सिटी क्या होती है, मान लीजिए एक कॉलोनी के लोग दूसरे कॉलोनी से मिल रहे हैं, ठीक है। तीसरी हम जनरली बोल रहे हैं कि यार सारे लोग मिल रहे हैं, और चौथी अरे यार पूरा पूरा शहर ही मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से डिविडेशन होती है। लेकिन आपको याद रखना है बीटा डाइवर्सिटी क्या होती है, खुद की ही जाति, खुद की ही कम्युनिटी के अंदर की वेराइटी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 129 में the connecting link between reptile and mammal is. अब इस क्वेश्चन में आती है दिक्कत, जब आपको पढ़ाया जाता है तो आपको बोला जाता है कि रेप्टाइल और मैमल का जो कनेक्टिंग लिंक होता है वो होता है प्लेटिपस, लेकिन यहाँ पर प्लेटिपस ऑप्शन में ही नहीं है, तो याद रखना पड़ेगा ये आपको लाइकेनोप्स जो होता है, लाइकेनोप्स जो होते हैं इन्हें रेप्टाइल और मैमल के क्या कहा जाता है, कनेक्टिंग लिंक कहा जाता है, ठीक है। याद रख लोगे, प्लीज याद रख लेना यार, कुछ कुछ याद करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं वन थर्टी के ऊपर। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी है, evolvement of Aves from reptile is an example of. सरीसृप से एव का विस्तार एक उदाहरण है। तो ये होता है students mega evolution. Mega evolution का मतलब बहुत ज्यादा बदलाव आना, बहुत ज्यादा बदलाव आना। अब देखो कहाँ रेप्टाइल्स जो जमीन पे रेंगते थे और कहाँ एव जो अचानक से उड़ने लग जाते हैं, तो ये हो गया मेगा इवोल्यूशन, बहुत ज्यादा। यानी कि देखो रेप्टाइल के बाद तो मैमल्स आए थे और फिर एव पक्षी, तो देखो आप एक तो जमीन पे रेंग ही रहे हैं और दूसरे उड़ ही चुके हैं, तो एव जो आए रेप्टाइल से, यानी रेप्टाइल के बाद में पंख लगे और वो एव्स बन गए, तो ये होता है मेगा इवोल्यूशन। क्लियर है? तो आज की क्लास में हम इतना ही रखेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में नए क्वेश्चंस के साथ। I hope आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आए, अगर आए तो भाई अपने जो भी आपकी मतलब जो रिव्यू है आप लोगों का वो आप लोग लाइक करके या कमेंट करके दे सकते हैं। इसके अलावा आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको साइंस ही नहीं बाकी सभी चैप्टर्स की डिटेल मिले, सभी सब्जेक्ट की डिटेल मिले और आपकी जो एडमिशन का रास्ता है वो और आसान हो जाए, ठीक है। क्योंकि हम सबका यही मोटिव है कि आपको एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन दिलवाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। पीडीएफ के लिए Telegram पर जुड़ जाइए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Take care, thank you, bye bye.